अल्पी साइको के दौरान कुछ ऐसी बाते होती हैं जो विद्यार्थियों को कैंडिडेट्स को अक्सर चौंका देती हैं आज के इस वीडियो में हम यह जानने की कोशिज करेंगे कि वो कौन-कौन सी ऐसी परिस्तितियां हैं संभावित परिस्तियां जिससे बचे रहने की तैयारी आपको पहले से कर लेनी चाहिए अपने 10-12 साल के टीचिंग के अनुभाव के अधार पर मैंने कुछ ऐसी गलतियों का कैलेक्शन किया है जिसको अक्सर विद्यार्थी करते हैं और जिसकी वज़ा से उनका रिजल्ट होते होते रुख जाता है इन गलतियों से बचे बगएर आप साइको में बहतर से बहतर परदर्सन नहीं कर सकते पहली सबसे बड़ी गलति विद्यार्थी ये करते हैं कि जितने भी अभ्यास पूर्व में पुछे गए हैं जितने भी जाँच परिक्षन पहले हुए हैं जितने भी प्रसन अक्सर पुछे जा चुके हैं उनका अभ्यासों करते हैं किसी नई जाच के लिए उन तयारी नहीं करते हैं क्योंकि उनके पास नए तरह के प्रस्ण के सेट नहीं होते हैं उनको आडिया नहीं होता है कि इस concept पर अधारी दूसरा प्रस्ण भी पुछा जा सकता है और उसकी तयारी हम कैसे करेंगे तो concept के बारे में तो सोचते ही नहीं है वो सिर्फ पुछे गए प्रस्णों का अभ्यास करते रहते हैं और उसी के अधार पर दिये गए प्रस्णों के set बनाते रहते हैं और ये मान कर चलते हैं कि उनका परिक्षन बहुत बहतर जाएगा लेकिन पहली बार मैं उदारन देना चाहूंगा पतना बोड पतना आररवी बोड ने सबसे पहले चौकाने वाला प्रस्णों पुछा था जिसके लिए कोई भी जारती पहले से तैयार नहीं था और हो था कि ब्रिक्ष की जगा पर उन्होंने बिलकुल एक नया जांच परिक्षन लाया और हो था क्यूब हीडेन क्यूब ब्रिक्ष भी थ्री डाइमेंशनल फिगर होता है ब्रिक्ष भी थ्री आयामिय चित्र होता है और क्यूब ही थ्री डाइमेंशनल फिगर पर अधारित परशन थे लेकिन ब्रिक्ष का अभ्यास तो उन्होंने बहुत बहतर तरीके से किया था उसी कंसेप्ट के अधार पर थोड़ा सा सेफ बगल दिया गया क्यूब वाइड को क्यू बना दिया गया, घनाप को घन बना दिया गया, जिसके चलते जो जिन्होंने concept नहीं सिखा था, concept की जिनको जनकारी नहीं थी, वो पूरी तरह से हतास और निरास महसूस कर रहे थे, मुझे याद है उस समय पिद्यार्थियों की घवराहट कितनी ज़ तो नया परिक्षान जब ही आपको मिलेगा, आप चौक जाएंगे, और इस बात को मान के चलिए, कि जितने भी आडियो से के साइट पर प्रेक्टिस के सेट दिये गये हैं, उनसे हटकर भी प्रसन पुछा जा सकता है, और उसके लिए आपको तैयारी करके रखनी होगी, कि थ्री डाविंसलन प्रसनों के अधार पर हो सकता है कि किसी बोर्ड में ऐसे प्रसन पुछे जाएं, जिनमें घन और घना यानि कीव और कीवड दोनों सम्मेलित हो, तब उस परिस्तिती में आप इसको कैसे साल्प करेंगे, कैसे हल करेंगे, इसके लिए आवस्यक है कि आप इसके बारे में दो गलतियां अकसर विद्यार्थी करते हैं, इसके एक रोचक घटना मैं बताऊंगा, कि पिछले साइको के दोरान, एक स्टुडेंट मेरे पास आया, और उसने मुझे बताया, कि सर, पुछा उसने, कि सर, कितने घंटे की प्रेक्रिस से मेरा साइको निकल तो मैंने जबाब दिया कि चार से पांच घंटे प्रेक्टिस करूगे प्रति दिन और भी लागातार नहीं, ब्रेक दे दे करके, तो तुम्हारा साइको का रिजल्ट आ जाने का चांसेज है, उसने का कि सर, सिर्फ चार पांच घंटे के प्रेक्रिस से साइको निकल मेरे साथ एही हुआ है, जब से मेरा रिजल्ट आया रेल्वे का, मैं सुभा आथ बेज से रात को आठ बेज तक बारहा घंटे कंटिनू प्रेक्रिस करता रहा है, बीच में खाने पिने के और बाकी कामों के अलावा, मैं सिफ प्रेक्टिस करता रहा है, और दो-तिम साइको में दे चुका हूं और मैं डिस्क्वालिफाई कर जाता हूं मेरी समझ में आज तक नहीं आ रहा था कि ऐसा हो क्यों रहा है तो एक बात का ठीहान रखिए यह मनुभध्यानिक परिशन है आपके माइंड का जाच है और माइंड से काम कैसे लिया जाए यह आपको जानना होगा अगर आप ओभर प्रैक्टिस करेंगे तो आपका ठीहान थक जाएगा, ठीहान तो दिमाग उस काम को एकसेप्टि नी करेगा जो आपको उसे जबरज़स्ति कराना चाहते हैं तो दिमाग से काम कैसे ले और किस तरसे हम उसका सहीं उप्योक करें यह तो आपको बेसी कंटर तक अबयास करें और अबयास करने के दौरा झिन-किन बातों का ख्याल रखें इसको तो बहुत बेहतर तरीके साफ को जानना होगा तभी आप साइको में अच्छा परदर्शन कर सकते हैं आने था साइको में आपका मार्स आपक सढसार हो सकता है ओभरा भयास का दूसरा नुकसान अत्याधिक प्रेक्टिस का दूसरा नुकसान क्या होता है इसमें जैसे अब तक जब से साइको लिया जा रहा था तब से लेकर पिछले साइको तक find 6 पुछा जाता था विद्यार्थी find 6 का इतना ज़्यादा अभयास कर लेते थे कि find 6 में वो 75 परशनों में से आराम से 70 परशन बना लेते थे 2015 के साइकों में पहली बार find 6 की जवब पर find 9 पुछ दिया RRB ने किसी RRB में पुछा गया find 9 find 9 का प्रसना आया विद्यार्थी ओने अपने दिमाग को तो ट्रेनिंग दिया हो था छे पकड़ने के लिए अब उसको काम मिल गया नौ पकड़ने का नतीजा क्या हुआ कि सुरू में तो कुछ देर तक उन्होंने 9 खोजा और उसके बाद उनका दिमाग अटोमेटिकली सिप्ट कर गया 6 पर और उसके बाद वो find 6 करने लगे बाद में उनको दिमाग में आया कि हमको तो find 9 करना है तो फिर से 6 से 9 पर गये और जब थोड़ा सा कंसंट्रेशन उनका इधर सुधर जाता था फिर उनका दिमाग उहीं पुराना find 6 करने लगता था यानि अत्या धिक अगर आप प्रयास करते हैं कंसंट्रेशन नहीं बढ़ाते हैं और सिर्फ प्रेक्टिस करते हैं तो जैसे ही प्रेक्टिस करने हैं तो आपने तो प्रेक्टिस किया वा find 6 का अब आपको find 9 करना है और find 9 करने के लिए आपका concentration shift होना चाहिए 6 से 9 पर लेकिन आपको concentration बढ़ाया यह नहीं है तो आपका दिमाग automatically फिर find 6 करने लाएगा इसलिए आपको किसी बी तरह के आंग को ठोढ़ने के लिए अपने दिमाग को तेया रखना पड़ेगा और इसके लिए आपको कंसंट्रेशन का भी मेरा थी क्योंकि हो सकता है कि find 9 की जवब पर find 8 आजाए या find 2 आजाए या find 7 आजाए उस परिस्तिती में आप फिर क्या करेंगे क्योंकि आपने तो concentration बढ़ाया हुआ ही नहीं है या हो सकता है कि कोई नई टेस्ट बैटरी आजाए concentration की जाच करने के लिए उस परिस्तिती में आपको परिसान होना पड़ेगा आपकी उल्जने बढ़ सकती है तीसरा और सबसे important है परिक्षण के दोरान बिद्यार्थी क्या गलती करते हैं साइको में और इंस्ट्रक्शन में साफ साफ लिखा हुआ रहता है कि अपने बगल वाले बिद्यार्थी से ये जानने की कोशिस न करें कि उसने क्या बनाया है और क्या नहीं बनाया है उसके बावजूद कुछ बिद्यार्थी ऐसी गलती कर लेते हैं पिछला जो साइको हुआ था उसमें मेरे बिद्यार्थी ने यहीं गलती की थी और उसने बड़ा रोचक अपना उनुभा सुनाया उसने का कि सर एसेम के साइको में जो पहला प्रस्न पुछा जाता है वो इंटेलिजन्स टेस्ट का होता है क्लासिफिकरसन का होता है और उसमें 35 प्रस्न पुछे जाते है मेरे बिद्यार्थी ने सिर्फ 28 अठाइस प्रस्न बनाये थे और उसने बगल वाले से पुछा कि तुमने कितने बनाया हो बगलवाले ने बताया कि मैंने तो 34 बनाया है, ओट अब 35, अब मेरे विद्यार्थी की घबराहट बढ़ गई, उसको लगा कि मेरा स्कोर बहुत कम हो जाएगा, और इसका स्कोर बहुत जादा हो जाएगा, और इस थोड़ी सी नेगेटिव सोच के वज़ा से, और इस नेगे जाएगा, मैं तो चुना नी जाओंगा, और इसकी घबराहट उसका हर्ट इतना बढ़ गया, कि उसने बताया कि सर मेरा हाथ पर बिल्कुल एदम जलने लगा, बलड सर्कुलेशन बढ़ गया, चेहरा मेरा लाल हो गया, अब समझ भी या रहा था कि मैं क्या करूं, लेकिन उसी वक्त आपका बताया हुए तरीका कि अपने नर्वसनेस को तुरत कैसे कंट्रोल करें, मैंने उसको शुरू कर दिया, और एक मिलट के अंदर अंदर मेरा नर्वसनेस कंट्रोल हो गया, उसके बाद दो था और नमबर एडिशन, और नमबर एडिशन में मैंने 30 में से 26 प्रशनों को हल किया और मैंने फिर भगलवाले से पूछा फिर उसने दुबारा गलती की लेकिन इस पर थोड़ा एंसर उसके पक्ष में मिला तिसनी इसकी स्थिति में और सुधार हुआ बगलवाले ने बोला कि मेरा तो 22 बना और इसने 26 बनाया था तब इसको लगा कि नहीं मेरा अच्छा जा रहा है और मैं कंपीट कर सकता हूँ और उसका रिजल्ट आया भी वो सलेक्ट हुआ एसम में और अभी पोस्टेड है नोकरी कर रहा है तो इन 10-12 बरसों के दोरान मैंने सिखा है देखा है कि विद्यार्थी कौन-कौन सी गलती करते हैं और उन गलतीयों स किस तरह से बचे इस पर आपको काम करना होगा तभी जाकर आप साहिकों में बहतर से बहतर परदर्सन कर सकते हैं क्योंकि धिखाल रखिए यह आपके माइंड का जाच है आपके प्रयास का अभ्यास के आपके प्रेक्टिस का जाच नहीं है इसलिए जब भी आप और प्रेक इसलिए इन सभी बातों से हम कैसे बचे नेक्स्ट वीडियो में हम इस सब को लेकर के आएंगे उन सी धानतों को लेकर के आएंगे जो साइकों में बहतर परदर्सन करने के लिए अतिया वस्यक है